वेल तो hey guys, welcome to my channel Manish Pankaj. तो वेल इस वीडियो में बात करने वाले कि हमें Roman Reigns को लेकर काफी बड़ी BAD NEWS देखने को मिल रही है उनके WrestleMania 39 के प्लान्स को लेकर। सो इस थिंग के ऊपर डिटेल में बात करेंगे एंड ऑल्सो हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं जो कि Demon Finn Balor को लेकर काफी बड़े प्लान्स हमें यहाँ पर देखने को मिलने वाले हैं, जो कि इसको भी लेकर एक काफी बड़ी अपडेट देखने को मिली है। सो इस थिंग के ऊपर डिटेल में डिस्कस करेंगे एंड ब्रे वाइट को भी लेकर एक काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग अपडेट देखने को मिला है एंड क्या हमें WWE के अंदर एक बार फिर से मल्टीपल रिलीजेस देखने को मिल सकते हैं, तो इसको भी लेकर एक काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग अपडेट है, तो इस थिंग के ऊपर भी डिस्कस करेंगे एंड ऑल्सो और भी अच्छी खासी और बड़ी अपडेट्स होने वाली है इस वीडियो के अंदर। तो भाई वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई क्या करो यार, आपको यहाँ पे हमेशा लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलती रहती है। सो ऑफकोर्स भाई चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। ओके तो चलते हैं फ्रेंड टॉपिक पे आते हैं। So first of all first update की तरफ चलते हैं। तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है ड्रू मैकेंटायर की तरफ से। So Stone Cold Steve Austin जो कि अपने रिसेंट के इंटरव्यू में ड्रू मैकेंटायर को लेकर तारीफ करते हुए दिखाई देते हैं, जहां पर उनका यह कहना था कि जो ड्रू मैकेंटायर फिलहाल के टाइम पे कर रहे हैं वो काफी ज्यादा ग्रेट वर्क देखने को मिल रहा है और आने वाले समय में और भी हमें गुड थिंग्स देखने को मिलेंगी जो कि ड्रू मैकेंटायर के साथ में। तो जो ड्रू मैकेंटायर है ये अपना ग्रेट वर्क कंटिन्यू रखे, तो ये कुछ हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। यानी कि फिलहाल के टाइम पे हमें जैसे ड्रू मैकेंटायर देखने को मिल रहे हैं वो काफी ज्यादा बढ़िया काम कर रहे हैं अपने कैरेक्टर को लेकर और फिलहाल के टाइम पे हमें जैसा वर्क देखने को मिल रहा है वो काफी बढ़िया है। तो ये कुछ हमें यहाँ पे ड्रू मैकेंटायर के लिए स्टोन कोल्ड स्टीव ऑस्टिन की तरफ से देखने को मिलता है, जो कि ऑफकोर्स काफी बढ़िया बात हमें यहाँ पे देखने को मिल रही है ड्रू मैकेंटायर के लिए। सो अगली अपडेट की तरफ चलते हैं। तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है और ये है जो कि ट्रिपल एच की तरफ से। सो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि ट्रिपल एच का आज बर्थडे है। यस, ट्रिपल एच का आज बर्थडे है और happy birthday to Triple H and I hope कि आप सब लोग भी विश जरूर कर देना ट्रिपल एच को, happy birthday to Triple H. So अगली अपडेट की तरफ चलते हैं। तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है और ये है जो कि ब्रे वाइट की तरफ से। सो ब्रे वाइट की तरफ से हमें Instagram जो उनका अकाउंट देखने को मिलता है, ब्रे वाइट का Instagram अकाउंट, तो उसका हमें प्रोफाइल पिक्चर जो कि चेंज होते हुए दिखाई दे चुका है। और इस बार जैसा हमें प्रोफाइल पिक्चर देखने को मिल रहा है उसके अंदर हमें यहाँ पे काफी ज्यादा मिस्टीरियस थिंग देखने को ये मिल रही है कि जैसा कि आप यहाँ पे ब्रे वाइट के इस Instagram के प्रोफाइल पिक्चर को अगर देखोगे तो यहाँ पे छह डॉट्स देखने को मिल रहे हैं, यानी कि छह बॉल्स भी कह सकते हैं। तो वो हमें वाइट सिक्स को लेकर इंडिकेट करते हुए दिखाई दे रहे हैं, जो कि हमें Twitter पे इनका नाम देखने को मिल रहा है वाइट सिक्स करके, और जो कि ऑफकोर्स इनका नाम हमें वो नया वाला नाम देखने को मिला है वाइट सिक्स का, तो उसको लेकर इंडिकेट कर रहा है। लेकिन अभी भी बहुत लोगों का ऐसा भी कहना है जो ब्रे वाइट का ये हमें नया वाला Instagram का प्रोफाइल देखने को मिला है, इसके अंदर हमें काफ़ी कुछ ऐसी मिस्टीरियस चीज़ें हैं जो कि SummerSlam को भी इंडिकेट करते हुए दिखाई दे रही हैं। तो देखते हैं भाई वैसे हमें क्या थिंग देखने को मिलता है। टीज तो मल्टीपल हमें यहाँ पे देखने को मिलते हैं ब्रे वाइट की तरफ से। अभी देखते हैं, जब तक हमें कोई कंफर्म बड़ी सोर्सेज की तरफ से न्यूज़ नहीं आती तब तक शायद से हम इसको कंफर्म नहीं कर सकते हैं। तो देखते हैं वैसे हमें क्या थिंग देखने को मिलता है ब्रे वाइट की तरफ से।
सो, अगली अपडेट की तरफ चलते हैं। तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है बैकी लिंच एंड आस्का को लेकर। तो यहाँ पे बैकी लिंच की तरफ से हमें एक ट्वीट देखने को मिलता है जहाँ पर वो कहती हैं कि आप कौन सी स्टोरी सुनना चाहोगे, कौन सी बातों को सुनना चाहोगे। तो ये कुछ हमें यहाँ पे ट्वीट देखने को मिलता है, जिसके बाद हमें एक फैंस जो कि ट्वीट करते हुए दिखाई देते हैं और वो कहते हैं कि मैं आस्का को लेकर कुछ स्टोरी सुनना चाहता हूँ, जो कि बैकी लिंच की तरफ से, जहाँ पर बैकी लिंच ट्वीट करके कहती है कि maybe that will be my title, I hate Asuka a memoir. यानी कि यहाँ पे यही कहते हुए दिखाई देती है कि बैकी लिंच मैं बहुत ज़्यादा हेट करती हूँ आस्का को। तो ये कुछ हमें यहाँ पे बैकी लिंच की तरफ से जवाब देखने को मिलता है और ये स्टोरी देखने को मिलती है जो कि बैकी लिंच की तरफ से आस्का के लिए, जो कि वो हेट करती हैं। सो अगली अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है अलोंड्रा ब्लेज की तरफ से। यस, वही सुपरस्टार जिन्होंने डब्ल्यू सी डब्ल्यू के अंदर वुमेन्स टाइटल को कचरे के डब्बे में डाल दिया था। तो अलोंड्रा ब्लेज जो कि आज हमें एन एक्स टी 2.0 के अंदर देखने को मिली। यस, आपने सही सुना, अलोंड्रा ब्लेज जो कि आज हमें एन एक्स टी 2.0 के अंदर देखने को मिली और इस बार जो रोक्साना पेरेज के पास में टाइटल था उस टाइटल को ट्रैश में डालते हुए दिखाई देती है। तो ये कुछ हमें यहाँ पे देखने को मिला, जो कि ऑफकोर्स भाई काफ़ी अच्छी खासी और लॉन्ग टर्म स्टोरी टेलिंग हमें यहाँ पे देखने को मिल गई टाइटल को ट्रैश में डालने का। सो भाई इसके ऊपर आपके क्या ओपिनियन है, आपको अलोंड्रा ब्लेज को देखकर कैसा लगा वो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना। सो अगली अपडेट की तरफ चलते हैं। तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है और ये है जो कि फिन बैलर के अल्टर ईगो को लेकर। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि फिन बैलर का जो हमें अल्टर ईगो देखने को मिलता है Demon Finn Balor, तो इसको लेकर काफी बड़े प्लान्स देखने को मिलने वाले हैं। यस, हमें काफी बड़े प्लान्स देखने को मिलेंगे। ट्रिपल एच जो कि इंचार्ज में आ चुके हैं, तो यहाँ पर जो प्लान्स हैं वो हमें काफी बड़े प्लान्स देखने को मिलेंगे Demon Finn Balor के लिए। तो ये कुछ हमें यहाँ पे रिपोर्ट्स देखने को मिल रही है। तो देखते भाई हमें Demon Finn Balor के लिए क्या प्लान्स देखने को मिलते हैं, क्योंकि हम सभी लोग जानते हैं Demon Finn Balor जो कि इकलौता ऐसा कैरेक्टर है जो कि एक काफ़ी बढ़िया कैरेक्टर अभी हमें WWE के अंदर फिलहाल देखने को मिल रहा है। और होप करते हैं कि हमें एज का भी अगर ऐसा कुछ कैरेक्टर देखने को मिलता है तो वो भी काफ़ी बढ़िया देखने को मिले। लेकिन जो Demon Finn Balor का कैरेक्टर है वो काफ़ी ज़्यादा बेस्ट कैरेक्टर कहा जाता है। तो देखते भाई बड़े प्लान्स हमें क्या देखने को मिलते हैं Demon Finn Balor के लिए। सो अगली अपडेट की तरफ चलते हैं। तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है WWE के रिलीज को लेकर। तो क्या हमें WWE का जो रिलीज देखने को मिलता था विंस मैकमैहन के टाइम पे, तो फिलहाल हमें ट्रिपल एच जो कि न्यू क्रिएटिव हेड देखने को मिल रहे हैं और स्टेफनी मैकमैहन हमें यहाँ पर न्यू सीईओ बन चुकी हैं। तो क्या हमें ऐसे में रिलीज रुकते हुए दिखाई देंगे या फिर हमें रिलीज जैसे देखने को मिल रहे थे वैसा हमें रिलीज यहाँ पर देखने को मिलेगा? तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि हमें यहाँ पे जो रिलीज थे वो रिलीज तो फिलहाल के टाइम पे नहीं रुकने वाले, बट जो हमें मल्टीपल रिलीजेस देखने को मिलते थे वो रिलीज हमें नहीं देखने को मिलेंगे। लेकिन हमें यहाँ पे थोड़े बहुत सुपरस्टार, एक दो सुपरस्टार, चार पांच सुपरस्टार, ऐसे सुपरस्टार्स हमें जो कि रिलीज होते हुए दिखाई दे सकते हैं जिनका अगर काम नहीं होगा तो। ये कुछ हमें यहाँ पे रिपोर्ट्स हैं अभी फिलहाल के टाइम पे देखने को मिल रही है। तो देखते वैसे हमें ट्रिपल एच और स्टेफनी मैकमैहन की तरफ से आगे चल के हमें कोई रिलीज देखने को मिलेगा या फिर नहीं देखने को मिलेगा।
या फिर हमें WWE के अंदर अभी जो सुपरस्टार हैं वो सभी सुपरस्टार सेफ है। मुझे तो लग रहा है कि फिलहाल के टाइम पे सेफ है, लेकिन हो सकता है कि हमें यहाँ पे कुछ ऐसे सुपरस्टार हो जिनको रिलीज़ किया जा सकता है, लेकिन मल्टीपल सुपरस्टार शायद से हमें रिलीज़ ना होते हुए दिखाई दे जाए, जो कि एक काफ़ी बढ़िया न्यूज़ हमें यहाँ पे देखने को मिल रही है। तो अगली अपडेट की तरफ बढ़ते हैं, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है और ये है जो कि Roman Reigns की तरफ से। सो Roman Reigns की तरफ से हमें एक काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग ट्वीट देखने को मिलता है, जहां पर Roman Reigns ट्वीट करते हुए दिखाई देते हैं कि the world's most famous main event hashtag the one at the rate the Garden, यानी कि यहाँ पे यही कहना है जो कि Roman Reigns का कि द वर्ल्ड का मोस्ट फेमस मेन इवेंट वो खुद है और आज का जो हमें मतलब उस दिन का मंडे नाइट रॉ का जो मेन इवेंट था वो था। सो ये कुछ हमें the tribal chief head of the table Roman Reigns की तरफ से देखने को मिलता है। सो अगली अपडेट की तरफ चलते हैं, तो ये भी अपडेट हमें देखने को मिल रहा है the tribal chief head of the table Roman Reigns की तरफ से। सो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि WrestleMania 39 के अंदर काफी ज्यादा रूमर्ड मैच जो कि हमें देखने को मिल सकता है Roman Reigns versus the Rock के बीच में, लेकिन इसको लेकर अपडेट हमें यहां पर यह देखने को मिली है कि जो WWE की फिलहाल के टाइम पे हमें मैनेजमेंट जो चेंज हुई है, जो सारी चीजें हमें कंपनी के अंदर चेंजेस होते हुए दिखाई दी हैं, तो इसको लेकर यहां पर अभी भी थोड़ा बहुत डाउट है कि हमें कंपनी की तरफ से जो भी नेगेटिव न्यूज देखने को मिल रही है और इसके बाद जो कि हमें द रॉक इस कॉन्ट्रैक्ट को, इस ऑफर को जो कि पार्टिसिपेट करते हुए दिखाई देंगे इस फाइट के अंदर जो कि हमें WrestleMania 39 के अंदर रूमर्ड है Roman Reigns के साथ में, क्या वो इसको एक्सेप्ट करते हुए दिखाई देंगे, क्या हमें ऐसा कुछ देखने को मिलेगा भी या फिर नहीं देखने को मिलेगा? तो इसको लेकर थोड़ा बहुत डाउट है इस थिंग को लेकर जो कि हमें नेगेटिव चीजें फिलहाल के टाइम पे WWE के अंदर देखने को मिल रही है। वैसे हमें यहाँ पर प्लान्स पूरे चेंजेस होते हुए नहीं दिखाई देंगे क्योंकि यहाँ पर पूरा WWE का मैनेजमेंट चेंज हो चुका है, ट्रिपल एच और इसके बाद तो स्टेफनी मैकमैहन सीईओ बन चुकी है। तो ऐसे में द रॉक तो हमें देखने को मिलेंगे ही क्योंकि काफ़ी अच्छी खासी दोस्ती भी है, काफ़ी अच्छे खासे रिलेशनशिप भी है WWE के साथ में और निक खान के साथ में भी काफ़ी अच्छे खासे रिलेशनशिप है। तो ऐसे में तो हमें द रॉक जरूर देखने को मिलेंगे, उनका मैच देखने को मिलेगा, लेकिन WWE मैनेजमेंट की तरफ से यहाँ पर थोड़ा बहुत डाउट है। तो ये कुछ हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है अपडेट। तो देखते हैं भाई वैसे हमें क्या थिंग देखने को मिलता है, क्या सही में WrestleMania 39 के अंदर Roman Reigns के इस मैच को काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है, क्या ये मैच हमें देखने को मिलेगा या फिर नहीं देखने को मिलेगा? सो आप लोगों का क्या ओपिनियन है? मुझे तो लगता है कि शायद से हमें ये मैच जरूर देखने को मिलेगा क्योंकि इतना रूमर्ड है और द रॉक के काफ़ी अच्छे खासे रिलेशनशिप भी है, विंस मैकमैहन को हटा दिया गया है जो कि सीईओ से, तो ऑफकोर्स यहाँ पर हमें जो कि द रॉक आते हुए दिखाई देंगे। तो अगली अपडेट की तरफ चलते हैं, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है SummerSlam 2022 के STAGE को लेकर। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि SummerSlam 2022 का जो हमें STAGE देखने को मिलेगा उसको लेकर एक काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग रिपोर्ट देखने को मिली है। सो रिपोर्ट ये है कि जैसा हमें 2021 का यानी कि 2021 के SummerSlam का जैसा STAGE देखने को मिला था, सेम वैसे ही कंसेप्ट का हमें इस साल का भी STAGE देखने को मिलेगा। तो ये कुछ हमें यहाँ पे रिपोर्ट देखने को मिल रही है, जैसा कि आप यहाँ पे स्क्रीनशॉट भी देख सकते हो। तो ये हमें यहाँ पे रिपोर्ट देखने को मिल रही है कि जैसा हमें सिमिलर 2021 का STAGE देखने को मिला था वैसा ही STAGE हमें 2022 में भी देखने को मिलेगा। सो वैसे मुझे लगता है कि मे बी हो सकता है कि WWE यहाँ पे थोड़े बहुत चेंजेस करते हुए दिखाई दे सकती है, बट हमें SummerSlam 2022 का जो STAGE है वो हमें जो कि 2021 के लगभग बराबर सिमिलर देखने को मिलेगा। सो देखते वैसे अगर कोई फोटो देखने को मिलेगा तो जरूर मैं आप लोगों के साथ में शेयर करूंगा। तो देखते वैसे हमें STAGE कैसा देखने को मिलता है, एक्चुअल में कैसा होता है। सो आप लोगों का जो भी ओपिनियन होगा वो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना। वेल, वैसे अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो यार लाइक करो, डिसलाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, जो भी करना है कर सकते हो। Instagram एंड Twitter का लिंक भाई डिस्क्रिप्शन में है, वहां पर जाके जरूर फॉलो भी कर लेना। और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई क्या कर रहे हो यार, आपको यहाँ पे हमेशा लेटेस्ट अपडेट्स और इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलती रहती है। सो ऑफकोर्स भाई चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। ओके सो फिर मिलते हैं वैसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन गाइस।
समय की मार है ये मेहनत की हार है, ये खुद को बदलना तो मेरे शब्दों के विचार है। अफसोस है कि आज सबने इसको भुलाया, फ्राइडेज को इसने आरकेओ था लगाया।